तो वेलकम बैक गाइस, मैं हूं विनीत और स्वागत करता हूं आपका फिर से एक नया वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए। तो गाइस अभी अब जो आपने वीडियो देखा, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। और आप इस वीडियो में ध्यान से देखे हैं तो दो फोटो है, दोनों फोटो के बीच में एक वाइट कलर का शेडो है और उसके बाद से उसमें जो text animation जो देख रहे हैं और जो उसमें एनिमेशन देख रहे हैं वो है text swirl एनिमेशन। तो ये बहुत ही यूनिक है और बहुत ही कमाल का है। इस वीडियो का रिक्वेस्ट एक भाई ने मुझे Instagram पे डीएम किए हैं कि भाई इस वीडियो को कैसे बनाना है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप लोग बहुत ही आसानी से समझ पाएंगे और सीख पाएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले बोलना चाहेंगे कि अगर आप चैनल पर नए हो, पहले बार आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना कि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलते रहेगा। Instagram का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और यहाँ पे भी दिया हुआ है, तो आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर लीजिए अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं। गाइस सब आपको ले चलेंगे सीधे Alight Motion एप्लीकेशन में और इस वीडियो को परफेक्टली एडिटिंग करके हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से सीख लेते हैं दोस्तों।
So hello welcome back to my channel दोस्तों, हम आ गए अपना मोबाइल का होम स्क्रीन पे और जैसा आपने वीडियो का स्टार्टिंग में देखा था बिल्कुल वही वीडियो है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एकदम गारंटी है कि आप वीडियो बनाना सीख जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Alight Motion एप्लीकेशन यहाँ से अपना ओपन कर लेनी होगी। इसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एक प्लस का ऑप्शन मिल जाता है, इसको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे नौ सोलह का रेशियो सेलेक्ट करना है, सेवन ट्वेंटी थर्टी एफ पे ब्लैक स्क्रीन लेंगे और क्रिएट प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक कर देनी होगी, ठीक है। अब कुछ ऐसे इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आ जाते हैं। तो आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा था उसमें डुअल फोटो था, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम लोग डुअल फोटो पे बनाएंगे। तो डुअल फोटो के लिए आपको दो फोटो को, अब यहाँ पे दो फोटो को आपको ऐड करना है, तो इसके लिए प्लस करेंगे और यहाँ पे मीडिया वाला ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे जहाँ पे भी आपका फ़ोटो है वहाँ से अपना दो फोटो को ऐड करना है। चलिए मैं अपना फ़ोटो को पहले मैं ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद से उसको कैसे एडजस्ट करना है वो सारा डिटेल्स आपको बताते हैं। अब देखिए जैसे दो फोटो को जैसे आप सिलेक्ट करेंगे तो आप ये जो ऑप्शन है पहला वाला ये वाला चूज़ करेंगे। अगर ये चूज़ करते हैं तो ये है कि इसका मतलब फ़ोटो, उसके बाद फ़ोटो, उसके बाद फ़ोटो, उसके बाद फ़ोटो। और अगर ये चूज़ करते हैं तो फ़ोटो के ऊपर उसके नीचे ये फ़ोटो लग जाएगा। परफेक्ट है। अब ये देख सकते हैं दो फोटो हो गया है। अब आपको किसी एक फ़ोटो पे क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना ही है और इस ये जो है इसको नीचे में ला के रखनी है कुछ इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पे। और ये जो है अब अब इसको क्लिक करके होल्ड रखना है और इसको नीचे में छोड़ देना है, ठीक है। अब देख सकते हैं यहाँ पे फोटो लग गया। अब इस फोटो पे क्लिक करना है दोस्तों, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे, थर्ड वाला ऑप्शन लेके इस तरीके से इस फोटो को जूम करेंगे कुछ, ठीक है, अच्छा से जूम करके एडजस्टमेंट करना है। अब इसको नीचे में कुछ इस तरीके से यहाँ पे रखेंगे ऐसे, परफेक्ट है। अब ये जो देख रहे हैं इस फोटो पे क्लिक करना है। अब इसके बाद से नेक्स्ट फोटो इस ये है, इस पर क्लिक करना है। इसको थोड़ा सा नीचे में कुछ इस तरीके से करना है, यहाँ पे कुछ इस तरीके से, परफेक्ट है। देख सकते हैं यहाँ तक क्लियर है, हो गया। इतना हो जाने के बाद आपको करना है कि यहाँ से बैक कर लेना है। अब इन दोनों फोटो को मर्ज कर देना है पहले तो।
अब इन दोनों फोटो को आपको मर्ज करना है, तो इस पर क्लिक करके होल्ड रखना है, इस पर क्लिक करके होल्ड रखना है, हो गया। अब ये सबसे पहला जो ऑप्शन देख रहे हैं इसी को आपको सेलेक्ट कर देना। अब ये देख सकते हैं फोटो जो है आपका मर्ज यहाँ पे हो गया। अब आपको करना क्या है, प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ से शेप वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद से दोस्तों एडिट शेप का एक यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, इसको क्लिक कर देना है, ठीक है। साइज को कुछ इस तरीके से करके आपको बढ़ाना है, देख सकते हैं कुछ ऐसे हो गया। अब यहाँ पे अब ये काम करना है, यहाँ से बैक कर देना है, ठीक है। यहाँ से कलर पे जाने के बाद इसको वाइट कलर को चूज़ कर लेना है, यहाँ से बैक करना है। अब आपको इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ब्लर वाला ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ से डायरेक्शनल ब्लर को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को ले लेंगे, ठीक है। अब इसको कुछ इस तरीके से कर, करके आपको बढ़ा देनी है, ठीक है। यहाँ से बारह सौ के करीब आप रख दीजिए, ठीक है। यहाँ से बारह सौ के करीब रखेंगे। अब आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करेंगे, अब आपको ऑप्शन मिल जाएगा इसको खींचने के लिए। अब इसको ऐसे करके टानेंगे, ठीक है, ऐसे करके टान के इसको अच्छा से एडजस्टमेंट यहाँ पे करेंगे। और अगर ये नहीं होगा, मान लीजिए ये फोटो नज़दीक नज़दीक आ रहा है, तो आपको अब करना क्या है देख लीजिए, शेप वाला ऑप्शन पे जाएंगे, ये जो ऑप्शन देख रहे हैं इसको ऐसे कर देना है। और अब आपको अगर वैसा दिखेगा, अगर ये देख सकते हैं, अब ऐसा दे <coughs> अब गाइस अगर आपका फ़ोटो दोनों पास पास में रहेगा तो ये फ़ोटो एक दूसरे के साथ अटैच हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए करेंगे क्या, इसी पे क्लिक करके इफेक्ट पे जाना है और गॉसियन ब्लर वाला को बारह सौ से इधर से कम कर देना है, ठीक है। उम्मीद है यहाँ पे क्लियर है आप लोग। अब मान लीजिए कि वो फोटो आपका दूर दूर आता है और भी अच्छा शैडो दिखेगा, इसको कम कर देंगे तो ये जो गैपिंग है थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, तो उसके लिए भी ऑप्शन है, इसको क्लिक करके इसको ऐसे करके छोटा करेंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपको करके यहाँ पे शैडो बना लेना है, परफेक्ट है, यहाँ तक क्लियर है। अब आपको करना है कि यहाँ पे एक साउंड को ऐड करना है, तो प्लस करते हैं, मीडिया पे जाते हैं और अपना गैलरी से एक साउंड को ले लेते हैं दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अपना एक गैलरी में जाते हैं, गैलरी में जाने के बाद अपना एक साउंड को यहाँ पे ऐड करते हैं। तो ये वाला साउंड है, ये वाला साउंड ले लेते हैं। अब इसी फोटो पे, इस वीडियो पे क्लिक करना है दोस्तों, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ से एक्सेप्ट ऑडियो कर देना है, वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को डिलीट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे एकदम ध्यान दीजिएगा। स्लाइड करके लास्ट तक आएंगे, इस फोटो पे क्लिक करेंगे, स्पीड पे जाएंगे, इस ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे, हो गया। अब आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, साइड वाला पे स्पीड पे जाना है, इसको क्लिक कर देना है। यहाँ तक का काम आपका कंप्लीट। अब यहाँ पे लिरिक्स को सुनना है और ध्यान से देखिएगा, उसको बाद लिखना है। तो यहाँ पे चलिए मैं लिरिक्स को सबसे पहले सुन लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से गाना स्टार्ट है, तू ही है मुझको, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस करते हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं और यहाँ पे दोस्तों आपको लिख देना है तू ही है मुझको बता दे, ठीक है। तू ही है मुझको खाली लिखना है, ठीक है। तू ही है मुझको, देख सकते हैं यहाँ तक एकदम क्लियर है। अब ये टेक्स्ट का या अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे एक बार क्लिक करेंगे, बीचों बीच में आ गया। टेक्स्ट कलर पे जाके यहाँ से आपको ब्लैक कलर को चूज़ करना है। रोबोटो रेगुलर पे जाएंगे दोस्तों और इस Font को ले लेना, इसका लिंक आपको आसानी से डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये जो है 18 जो है 18 पीटी, इसको 20 कर देना है, ठीक है। यहाँ से 20 हो गया। अब यहाँ से इसको ओके कर देना है। अब आपको करना है, ध्यान से देखिए, अब आपको करना क्या है, ये टेक्स्ट देख सकते हैं कहाँ तक है। पहला टेक्स्ट आपका यहाँ तक आता है, जहाँ पे भी आपका आ रहा होगा। मेरा आ रहा है 2.5 तक, तो स्पीड पे जाके इसको बढ़ा लेंगे, ठीक है। यहाँ तक हो गया। अब आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे कलर एंड लाइट पे क्लिक करना है। यहाँ से एक ऑप्शन मिल जाता है लॉन्ग शैडो, लॉन्ग शैडो पे जाके स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है। अब लॉन्ग शैडो जैसे आप ऑन करेंगे, साइज 0.150 ऑलरेडी रहता है, तो इसको थोड़ा सा कम करना है दोस्तों, ठीक है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे कर देना है, तो 0.058 यहाँ पे रख देनी है, परफेक्ट है। यहाँ से इसको बंद कर देते हैं दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है, एक और इफेक्ट लगाना है, तो ऐड इफेक्ट पे क्लिक कर देंगे, प्रोड्यूसर पे जाएंगे, यहाँ से स्टाइपल्स पे क्लिक करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब स्टाइपल्स पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों इसको सबसे पहले 0.5 रखना है, विड्थ पे क्लिक करना है, विड्थ पे क्लिक करने के बाद इसको कम करना है, ठीक है। तो 0.12 रखना है और नीचे आएंगे, यहाँ पे फेस का ऑप्शन मिलता है, फेस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहीं पे रखेंगे, एक प्लस लगा देंगे और इसको इस तरीके से राइट से लेफ्ट की तरफ बढ़ाएंगे, ठीक है। ऐसे देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपको राइट से लेफ्ट की तरफ बढ़ाना है, हो गया। अब इसको क्लिक करके होल्ड रखना है, एकदम शुरू में रख देनी है, ठीक है। एक और यहाँ पे प्लस लगा देते हैं और इसको कुछ इस तरीके से करके नीचे से ऐसे करके ऊपर में लेके चले जाते हैं, हो गया। अब इसको क्लिक करके होल्ड रखेंगे, राइट में रख देंगे, परफेक्ट है। उम्मीद है यहाँ तक एकदम क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। अब आपको करना क्या है, ये जो देख सकते हैं बीच में कलर, ये कलर पे क्लिक करें, यहाँ से मान लीजिए रेड चाहिए तो रेड लगा दीजिए, जो भी कलर चाहिए वो सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये वाला चाहिए गोल्ड कलर तो गोल्ड कलर ले सकते हैं, बहुत सारे वीडियो में आप गोल्ड कलर देखे होंगे तो गोल्ड कलर रख सकते हैं, जो भी कलर आप रखना चाहें। और इसके बाद से स्मूथिंग पे जाके इसको स्मूथिंग को आपको 0.50 कर देना है, ठीक है, हो गया। अब ये देख सकते हैं पहला टेक्स्ट आपका कुछ इस तरीके से जा रहा है। इतना काम हो जाने के बाद आपको करना क्या है, ध्यान से देखिए। अब आपको इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से फिर से ऐड इफेक्ट पे जाना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है डिस्ट्रीब्यूशन एंड वार्प, इसको क्लिक करना है। यहाँ से क्रूल का एक ऑप्शन मिल जाता है सी यू आर एल, इसको क्लिक करना है। यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए दोस्तों करना है कि ये क्रूल वाला जो ऑप्शन देख रहा है इस पर क्लिक कर लेना है। सबसे पहले आपको रेडियस का जो ऑप्शन मिल रहा है इसको क्लिक करना है। रेडियस पे क्लिक कर लेने के बाद इसको इस तरीके से करके एकदम इधर से जीरो कर देना है, एकदम जीरो, ठीक है, पूरा जीरो हो गया। अब इस साइड आएंगे, यहाँ पे एक प्लस कर देना है दोस्तों शुरू में।
ठीक है। अब आपको रेडियस पे नहीं दोस्तों, ये वाला यहाँ पर, अब इसके बाद से करना है कि ऑफसेट वाला पे क्लिक करना है। ऑफसेट वाला पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल रहा है ऑफसेट का। ऑफसेट वाला पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक प्लस लगा देनी है, ठीक है। और इसको हम लोग को इधर से कम करनी है, उतना कम करनी है जहाँ तक ये सारे के सारे ख़त्म ना हो जाए, ठीक है। सारे टेक्स्ट यहाँ पे ख़त्म ना हो जाए, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पे आके सारे टेक्स्ट खत्म हो रहा है zero point zero point one zero six तक, ठीक है। अब इसको क्लिक करके होल्ड रखते हैं, लेफ्ट में रख देते हैं, परफेक्ट है। अब इसके बाद राइट में टेक्स्ट के लास्ट होने से थोड़ा पहले यहाँ पे रहेंगे, एक और प्लस लगा देंगे। अब इसको इस तरीके से हम लोग बढ़ाएंगे, ठीक है, जहाँ तक पूरा आपका टेक्स्ट जो है आ नहीं जाता है, पूरा टेक्स्ट जहाँ पे आ नहीं जाता है वहाँ तक हम लोग को इसको बढ़ाना है, ठीक है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा अगर हम लोग वन पॉइंट डबल जीरो पे ला रहे हैं तो ये पूरा का पूरा टेक्स्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाए। अगर मैं एक बार वीडियो प्ले करूँ तो वीडियो देखिए कुछ इस तरीके से आपका प्ले हो रहा है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है बहुत ही क्लियरफुल आसानी से इस वीडियो को बनाना आप सीख गए होंगे, समझ गए होंगे और ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। ये वीडियो नेक्स्ट वर्ड लिखने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ से इसको एक बार कॉपी कर लीजिए, यहाँ पे जाके दूसरा जो स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे आपको पेस्ट करना है, इसी टेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पे एडिट टेक्स्ट है, एडिट टेक्स्ट पे जाके आपका वर्ड को लिख देना है, यहाँ से ओके कर देंगे, बाकी सारे इफेक्ट के साथ आपका वीडियो यहाँ पे टेक्स्ट जो है कंप्लीट हो जाएगा। अब ये देख सकते हैं टेक्स्ट ज़्यादा है तो टेक्स्ट पे क्लिक करना है, स्पीड पे जाके इसको छोटा कर लीजिए, कट करेंगे तो इफेक्ट भी कट जाता है, तो यहाँ से आप स्पीड पे जाके इसको छोटा करेंगे, ठीक है। या अगर आपका टेक्स्ट बड़ा है और तो छोटा करने का आपको पता चल गया, टेक्स्ट अगर छोटा है बड़ा करना है तब भी स्पीड पे जाके ही आपको करना होगा, ठीक है। अब इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक ब्लैक स्क्रीन वीडियो मिलेगा, उस वीडियो को भी आपको ऐड कर देना है। तो चलिए उसको मैं ऐड करता हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों ब्लैक स्क्रीन वीडियो है। अब इस पर क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके ये सेकंड वाला ऑप्शन लेना है, इसको 90 डिग्री माइनस में कर दीजिए। यहाँ से बैक करते हैं। अब आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक कर लेने के बाद फिल कॉम्पोजिशन एरिया सेलेक्ट कर देनी है, ब्लेंडिंग पे जानी है, लाइटिंग पे जानी है, यहाँ से स्क्रीन कर देनी है, ठीक है। अब आपका देख सकते हैं पूरा का पूरा यहाँ से काम जो है कंप्लीट हो गया है। अब जहाँ तक आपका वीडियो है वहाँ तक ब्लैक स्क्रीन रखना है और टेक्स्ट को आपको लिख देना है, ठीक है। अब बाकी का ब्लैक स्क्रीन जो वीडियो है इसको यहाँ से कट कर देना है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है बहुत ही क्लियरफुल आसानी से इस वीडियो को बनाना आप सीख गए होंगे, समझ गए होंगे, आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पर जाएंगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा।